आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question is the immobile elements in plants is हमें बताना है प्लांट्स में इमोबाइल एलिमेंट्स क्या है। अब एलिमेंट्स को हम क्यों कह रहे हैं प्लांट्स में रिक्वायरमेंट के लिए, ज़रूरत के लिए इसके? क्योंकि प्लांट्स के ग्रोथ एंड प्लांट की डेवलपमेंट के लिए हमें ज़रूरी होती है किस चीज़ की? एलिमेंट्स की ओके अब यही जो एलिमेंट्स हैं जो कि प्लांट के ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, उनको हम बोलते हैं क्या? इसेंशियल एलिमेंट्स ओके ऐसे एलिमेंट्स होते हैं इसेंशियल एलिमेंट्स। अब जिस एलिमेंट की प्लांट को सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए, वो होते हैं मैक्रोन्यूट्रिएंट्स एंड जिसकी कम मात्रा में ज़रूरत होती है उनको हम बोलते हैं क्या? माइक्रो न्यूट्रिएंट्स अब यहाँ अगर हम बात करेंगे इन एलिमेंट्स की तो जिन एलिमेंट्स में ट्रांसपोर्टेशन प्रोसेस होती है, यानी एक जगह से दूसरी जगह मूवमेंट होती है, उस एलिमेंट को हम बोलते हैं मोबाइल एलिमेंट। और ऐसे एलिमेंट जिनमें मूवमेंट नहीं होती है, वो एक ही जगह पर रहते हैं और वहाँ पे ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के रिस्पॉन्सिबल होते हैं, उसको हम बोलते हैं इमोबाइल एलिमेंट्स। और हमें इन्हीं इमोबाइल एलिमेंट्स के बारे में बताना है गिवन ऑप्शंस में से। अब यहाँ हम देखेंगे अगर तो बात करें अगर हम किसकी, कैल्शियम की, ओके, तो कैल्शियम जो हमारा होता है, जैसा कि हम जानते हैं कि ये एलिमेंट हमें किससे मिलता है, सॉइल से, ओके। और कैल्शियम हमारा कैसा न्यूट्रिएंट है, दैट इज मैक्रोन्यूट्रिएंट्स, यानी इसकी मात्रा प्लांट को ज़्यादा होती है, ज़्यादा मात्रा में इसकी रिक्वायरमेंट होती है और इसी मैक्रोन्यूट्रिएंट्स की हेल्प से ये अपना ग्रोथ एंड डेवलपमेंट करता है। अब ये मैक्रोन्यूट्रिएंट जो होती है ये एब्जॉर्ब की जाती है किससे, सॉइल से। अब सॉइल्स में ये प्रेजेंट होते हैं कैल्शियम आयंस के रूप में, ओके, और यहाँ से इसको क्या किया जाता है, एब्जॉर्ब किया जाता है, ओके। सॉइल से इनको क्या किया जाता है, एब्जॉर्ब किया जाता है। अब यहाँ अगर हम बात करें इस इमोबाइल एलिमेंट्स की, तो ये बेसिकली वर्क आता है सिंथेसिस करने के लिए, क्या चीज़, सेल वॉल, ओके, प्लांट के सेल वॉल के सिंथेसिस के लिए यूज आता है। ऑल्सो हम कह सकते हैं कि ये बहुत सारे एंजाइम की एक्टिवेशन में भी हेल्प आता है, जैसे कि हम नाम लेते हैं किसका, एटीपीज एंजाइम का, ओके। अब यहाँ पर देखा जाए तो कैल्शियम जो हमारा है एक मैक्रोन्यूट्रिएंट्स है और ये एक इमोबाइल एलिमेंट है प्लांट में। सो गिवन ऑप्शन में से फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट होता है। नाइट्रोजन की अगर हम बात करें तो नाइट्रोजन भी हमारे मैक्रोन्यूट्रिएंट्स होते हैं, लेकिन ये मोबाइल होते हैं, ओके, मोबाइल होते हैं ये, तो इस वजह से ये रॉन्ग ऑप्शन है। फॉस्फोरस भी हमारे कैसे होते हैं, मोबाइल एलिमेंट्स है, okay, and same as magnesium भी हमारा क्या है, मोबाइल एलिमेंट। तो यहाँ पर इमोबाइल एलिमेंट्स कौन से हैं, that is option one calcium.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक। दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।